नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Divya gharelu upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम एक ऐसी औषधि आप सभी के बीच लेकर आए हैं जिसे आप भली भांति जरूर पहचानते हैं और इसके नाम से भी आप अच्छी तरह से परिचित हैं, क्योंकि इसे अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नामों से जाना पहचाना जाता है, जैसे कि चक्रमर्द, चकवड़, फवाड़े, खरेटी एवं चाकुंदा आदि के नाम से जाना जाता है। यह पौधा अधिकतर वर्षा ऋतु आने पर अपने आप उत्पन्न हो जाता है। यह चक्रमर्द का पौधा पाँच फीट से चार फीट तक ऊंचा होता है। इसे अधिकतर लोग खरपतवार के रूप में देखते हैं, लेकिन यह औषधीय पौधा त्वचा विकार, रक्त विकार, दांत खाज, खुजली जैसी बीमारी को दूर करने में काफ़ी लाभकारी माना जाता है। इसके पत्ते से लेकर फूल, पत्तियां, बीज, जड़ आदि सभी बहुत ही काम की चीज़ है, क्योंकि अधिकांश लोग इसे खरपतवार जानकर उखाड़ कर फेंक देते हैं, लेकिन इससे होने वाले फायदों के बारे में नहीं जानते हैं। लेकिन आज मैं आप सभी को इससे होने वाले फायदों से अवगत कराऊंगा, यानी बताऊंगा। बट आप वीडियो को ध्यानपूर्वक एंड तक जरूर देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं दोस्तों, अगर आपको दाद, खाज, खुजली हो गई है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले आप क्या करें कि इस चक्रमर्द के पत्तियों को तिल के तेल या सरसों के तेल में मिलाकर अच्छी तरह से पीस लें और इसका उपटन तैयार कर लें। और जहां भी आपके शरीर में दाद, खाज, खुजली की समस्या है वहां पर उस उपटन को लगाएं। इससे आपके शरीर का दाद, खाज, खुजली बिल्कुल रूप से ठीक हो जाएगी, यानी खत्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपके शरीर में कहीं भी फोड़े, फुंसी, घाव हो गया है तो आप इसके पत्तियों को हाथों से मसल कर लुगदी बना लें और जहां भी आपके शरीर में फोड़े फुंसी हो गया है वहां पर किसी कपड़े से उस लुगदी बनी हुई पत्तियों को बांध दे। इससे आपका घाव कुछ ही दिनों में महज ठीक हो जाता है। इसके अलावा जिन स्त्रियों के कमर में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, गठिया की शिकायत है, इसके बीजों को आग में भूनकर इसका चूर्ण बना लें और रोजाना घी और गुड़ के साथ सेवन करें। इससे कमर दर्द, जोड़ों के दर्द से बिल्कुल राहत मिलती है। दोस्तों, ये थे चक्रमर्द से होने वाले कुछ महत्वपूर्ण बेनिफिट। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।